पाच लोग को एक रीमोट डॉल म्यूजियम में बुलाय जाता है इसके बाद एक एक करकर मिस्ट्रियस लिए मर रहे है अब इसके बीचे का रीजन क्या है? कि सरोय वर्स को ढूनना है आज के हमारी मुवी डॉल मास्टर ये एक होरर थ्रिलर मुवी है इस मुवी की स्टोरी मल्टि लेड है तो इस मुवी का experience वो और भी enhance करती है तो चलिए इस मुवी को explain करना start करती है मुवी स्टार्ट होती है और हमें एक स्टोरी सुनाई जाती है एक लड़का एक लड़की से बहुत पैर करता था इसलिए उसने उस लड़की के लिए डॉल बनवाई थी पर उसे ये नहीं पता था कि डॉल भी उससे पैर कर सकती है एक दिन जिस लड़की से वो पैर करता था उसकी लाश उसे मिली और उस लड़की का मर्डर सस्पेक्ट वही बन गया विलेजवालों ने खुद ही उसे पनिश किया, मार डाला और गार दिया लास्ट चीज जो उस लड़की ने देखी वो डॉल थी जिस जगा पर उसे गार रहे थे उसी जगा पर डॉल भी थी डॉल इस लड़के से बहुत पैर करती थी तो हमेशा उसके ग्रेव के पास ही वो बेठी रही है यहाँ इस टोरी में लड़की को मारने वाले भी डॉल ही थी यह स्टोरी हमारी यहाँ खतम हो जा दिये और हम प्रेजेंट दिखाया जाता है हमारा मेन क्यारक्टर हम देखते हैं जिसका नाम है हेमी हेमी अपनी गाड़ी से डॉल म्यूजियम में चाह रही है वो अपने मदर से बात करी होती है कब वापस आएगी किस तरह से जा रही है यह से उसे बताती है यह बाती कर रही है तो भी उसका कॉल कट हो जाता है जिस एरिया में जाती है इस एरिया में कोई भी रेंज नहीं है आगे चलकर एक लड़का उससे लिफ्ट मांगता है ये भी हमारा मेन क्यारेक्टर है जिसका नाव में तेसंग हेमी उसके लिए गाड़ी रोकती है तो तेसंग कहता है कि मुझे डॉल म्यूजियम जाना है ये दोनों एककी जगा पर जा रहे है तो एक साथ जाते है इनका म्यूजियम जाने के लिए रिजन ये है कि ये दोनों डॉल के लिए मॉडल करने वाले है यानि कि जिस तरह से दिखते है उसी तरह से डॉल बनने वाली है यहाँ पर और तीन लोग को भी invite किया गया है तेसंग और हेमी दोनों museum पहुचते हैं और वहाँ पर एक photographer भी है हेमी को देखती है यह photographer उसके photo निकाल लेता है हेमी जब इस photo को देखती है तब उसके पीछे red dress में एक लटकी थी वो पीछे मूरती है पर पीछे कोई नहीं है museum में dolls को model करने के लिए और कुछ लोग को बुलवाया गया है उसमें एक student है और एक writer है यह जो हमारी writer है यह ज़रा अजीब है इसके हाथ में doll होती है यह किसी से भी जादा बात नहीं करती है उसके चेहरे से यह दुखी लगती है इन सब लोग को अंदर invite किया जाता है इस museum का owner जिसका नाम में चाव यह इन सब से मिलता है सब लोग अपने आपको introduce करवाते है इनके जो profession ते ही क्या करते है ही मैंने already आपको बता दिये है इनके नाम हम इनके profession से ही मानेंगे अगर आपको इनके नाम से मैं explain करूँगा तो ज़रा complicated हो सकता है इसके लिए ज़रा इससे easy करते है चाव जब यहाँ तेसंग को देखता है तो ज़रा surprised है चाव ने तेसंग को कभी भी बुलाया नहीं था तेसंग एक professional model है और चाव को कभी भी professional model नहीं चाहिए क्योंकि अगर डॉल professional model से बनवाई के तो दनी realistic नहीं लएगे रियल लोगों को बुलाया गया और उनसे model करवाया गया तो यह सही हो सकता है चाव फिर तेसंग से कहता है कि मैंने तो तुम्हे invite नहीं किया था तेसंग कहता है कि हाँ मुझे पता है पर मुझे यहाँ होना था मुझी museum देखना था और model भी करना था तेसंग यह करने के लिए बहुत ही excited है चाव तेसंग से कहता है कि पहले हमारी artist से तुम मिलो और फिर हम decide करेंगे यानि कि actual doll create करने वाली अब decide करेंगी कि तेसंग पर डॉल बनवानी चाहिए या नहीं चाव फिर सब लोग को जहाँ पर डॉल रखी हुएती है वहाँ लेकर जाता है यहाँ बहुत सारी डॉल है तो सब pictures लेने लग जाते है चाव केता है कि यह सब doll real human से ही inspired है उपर से artist आती है जिसका नाम है इम इम तेसंग को देखती है और उसे वो पसनाता है यानि कि अब वो यहाँ रुख सकता है चाव फिर सब लोग को उनके rooms दिखाता है हेमी जब अपनी room देखती है तो अचानक से डर जाती है एक बड़ी से doll की हाथों में mirror है इस घर में बहुत सारी dolls है तो यह भी उसका ही पार्ट है वो doll के face को notice करती है इस face की details brilliant है हेमी अपने खिटकी से नीचे देखती है तो नीचे एक red dress में लड़की है यह वह लेड़की है जो उसके picture में भी आई थी हेमी को अप डॉल्स के face pictures निकालने है वो writer से मिलने के लिए जाती है उससे कहती है यह picture लेने के लिए जा रही हो क्या तुम मेरे साथ चलोगी पर यह writer इसमें interested नहीं है वो writer से कहती है कि यह जगा ज़रा strange है क्या तुम में नहीं लगता यह सुनकर writer उससे अंदर बुलाती है अंदर एक chandelier है और उस पर भी बड़ी सी doll है यह doll देखकर writer भी डरी हुई थी हेमी उसका भी photo लेती है कहती है कि इतनी ज़ादा details है ऐसा लगता है कि इन में भी soul है हेमी यहाँ पर writer के doll पर बैठने वाली थी पर writer ने गुसा होकर वो doll अपने हाथों में ले ली हेमी उसे sorry कहती है हेमी पुछती है कितने सालों से तुमारे पास यह doll है writer कहती है कि जब से मैं छोटी थी तब से मेरे पास यह doll है और यह doll नहीं है इसका नाम भी है उसमझती है कि इस doll में soul है और उसका एक अच्छा friend वो है उसे लगता है कि उसने doll adopt की थी as a real person ही उसे treat करती है हेमी को अजिब लगता है कि doll का नाम भी है हेमी कहती है कि मैरे डॉल का नाम मुझे कभी भी याद नहीं है हमेशा नई ब्यूटिफॉल डॉल आती थी तो पुरा ने डॉल को में फेक दीती थी इनकी conversation यही खतम होती है next day में हम देखते है कि जब हेमी फोटोज ले रही थी तभी उसे strange आवाजे सुनाए दी यह सब मिलकर लंच करते हैं लंच करते हैं फिर से writer की डॉल का subject निकलता है यहापर उसे पूछा जाता है कितने साल होगे तुमारे पास यह डॉल है इस writer को year month or day सब कुछ पता है इसमें से student कहती है कि इतने साल होगे तुमें सब fake क्यों देती है फोटोग्राफर कहता है कि इसमें सोल हो सकती है वो फिर explain करता है कभी-कभी जो चीज़े हम use करती है जो हमें अच्छी लगती है उसमें सोल आ जाती है सब लोग को यह बुल्शिट लगता है आर्टिस कहती है कि जब भी मैं कोई डॉल बनाती हो तो मेरी पूरी सोल उसमें डाल देती हो यह एक अच्छा वे है चीज़ों को देखने के लिए तो सब लोग इस पर agree करते है लंज के पात डॉल के पास सब लोग फोटो ले रहे है यहां हम देखते है व्राइटर का जब फोटो लिया जा रहा था तो अचानक से वो डिस्टब हो जाती है उसे कुछ आवाजे सुनाई देती है और इस आवाजों को रेजिस्ट करती है वो चकर आकर नीचे किर जाती है उसके बैग में उसकी कुछ दबाईया थी तो यह सब उसे देते है और उसके रूम में जाक कर उसे सुना देते है रैटर को यह सब हो रहा था तो सब लोग distracted थे इसका फाइदा उठा कर तेहसंग वहाँ से निकल जाता है डारेक्ली चाओ के ओफिस में आता है चाओ के ओफिस में कुछ ढून रहा है सब चीजे investigate कर रहा है चाओ अचानक से ओफिस में आता है तो तेहसंग वही कबर्ड में छूप जाता है इस कबर्ड में हम देखते है तेहसंग के नेक के पास हाथ आ चुका है तेहसंग डर कर देखता है तो एक बड़ी सी डॉल यहाँ भी है थोड़ा सा आवाज होने की वज़े से चाओ को पता चल जुका है कि तेहसंग यही है तेहसंग को भाहर निकाल कर पूछता है कि यहाँ तुम क्या कर रहे थे तेहसंग केता है कि मेरी girlfriend को में call करना चाता था पर यहाँ network नहीं है इसलिए मैं आपका phone यूज कर रहा था चाओ उसे warning देकर छोड़ देता है नेक सिन में हम देखते है कि चाओ basement में आता है और एक आदमी को वहाँ बांदा हुआ है इसी basement में इन सब पाचों लोग के photos भी है चाओ इस आदमी को कही कर जाता है कि वो वापस आएगा हेमी स्टूडन के साथ hangout कर रही होती है हेमी के हाथ पर एक बड़ा सा scar है जो स्टूडन देखती है स्टूडन इसके बारे ने उसे पूछती है हेमी कहती है कि मैं छोटी थी तभी एक by accident मेरा हो गया था उसी वज़े से मुझे चोट लगी थी वो राइडर के डॉल नीचे पड़ी हुई थी तो हेमी उसे उटाती है और एक चेर पर रख देती है इसके बाद डिरेक्ली हम देखते है कि वो डॉल राइडर के पास आ चुकी है हेमी जरा म्यूजियम से बाहर निकलती है वह वर फिर से उसे रेडरेस वाली लड़की दिखती है उसके पास जाकर उसे वो बाते करती है यह इस लड़की से उसका नाम पूछती है इस लड़की का नाम मिना है तेसंग भी म्यूजियम से निकलता है तो हेमे उसे आवाज देती है तैसंग उसके पास आता है पर तब तक मीना वहां से गायव हो चुकी है यह उसे बहुत इस्टेंज नगता है यह दोनों बात करते है तभी आर्टिस्ट मिन हेमे को बुला लेती है हेमे उसे मिलने के लिए जाती है आर्टिस्ट हो से कहती है कि तुम भी डॉल्स में बहुत इंट्रेस्टेट हो हेमी एक स्कल्प्चर है इसलिए उसे डॉल में बहुत इंट्रेस्ट है यहाँ पर बहुत सारी डॉल है तो हेमी ये सब डॉल्स देखती है इसमें से एक डॉल नीचे वह जिस लड़की से मिली जिसका नाम था मीना उसे बहुत ही मिलती जुलती है वह आर्टिस से पूछती है कि यह तो मीना की डॉल है तुम उसे मिली तुम्हें कैसे लगा алог, हैमी को यह सवाल समझता नहीं आर्टिस कहती है कि मुझे लगा तुम एक दूसरे को जानती हो मिना हमेशा तुम्हारे बारे में बहुत सारी बाते करती है मिना ने कहा था कि हैमी जब उसे पहली बार देखीगी तो उसे रिगर्ग नाइस कर लेगी यह सब कहेकर आर्टिस हेमी को जाने की लिखेती है नेक्स्ट रूम से मीना बाहर निकलती है हार्ट प्रोकन है और रो भी रही है हेमी जब अपनी रूम में आती है तो राइटर जग चुकी है वो बहुत ही गुसिम है यूँकि उसकी डॉल को किसीने काट डाला है यह राइटर हेमी को इसके लिए मार ही डालना चाती है यहाँ बार एक फोटो हम देख सकते है जिसमें हेमी डॉल को मार रही है हेमी इसे डिनाय करती है कि उसने इसा कुछ भी नहीं किया है वराइटिल को फिर से चक्कर आती है और वही वह गिर जाती है नेकसिन में हमें आर्टिस्ट इम और चाव यह दोनों बेस्मेंट में आयो होई दिखते हैं जिस आदमी को उन्होंने चेन करकर रखा है उसे वह पुछत है कि हमें पता नहीं कि किसने मारा है पर जो भी किया था उसके पीछे सिंबॉलिक मिनिंग था यह सब इंट्रेस्टेट हो जाते है यह फोटोग्राफर कहता है कि डॉल में सोल होती है और यह सोल उनके नेक से नीचे जाती है अगर उनके नेक से हम उसे तोड़ थे तो उमर सकती है उसी तरीके से रैटर की डॉल भी मारी कई थी यह बहुत ही सूपर स्टीजस है तो उस पर कोई भी बिलीव नहीं करता फोटोग्राफर और भी उनने कन्विंस करता है वो कहता है यहाँ आसपास यह गाव है जहाँ पर एक डॉल ने बहुत सारे लोगों से बदला लिया था यहाँ बैठे हुए सब लोग रियलाइज करते है कि एक्चुल में यह सब लोग उसी गाव से है यानि कि इनके एंसिस्टर वही रहते थे इन सब को बहुत ही अजीब लगता है वो राइटर रात में उठती है क्योंकि उससे लगता है कि उसके रूम में कोई है वो यहाँ वहाँ देखती है पर उसके शैंडिलियर में जो डॉल थी और वो अलाई हो चुकी है उस पर जबक पढ़ती है उसे मार डालती है डिनर करकर हैंए जरा म्यूजियम से बाहर निकल दिये उसे फिर से वहाँ मीना दिखती है मीना रो रही है तो है में उससे बुछती है कि जाती है और भागने लगती है अचानक से इसका बेर फिचलता है और नीचे गीर कर वेहोश हो जाती है नेकसे में हम देखते हैं कि व्राइटर की तबियत कैसी है यह चेक करने के लिए स्टूडन उसके रूम में आती है अंदर उसे व्राइटर लटकी हुए मिलती है यह एक गार जाता है अपनी गारे निकलता है और आगे जाता है किरकी से तेसंग यह नूटिस करता है कि यह भाग क्यों रहा है तेसंग उसका गाड़ी में पीछा करता है पर आगे चल कर फोटोग्राफर का भी एक्सिडन्ट हो चुका है और हो मर चुका है नेकसी में हम देखते हैं मी जब बेहोश है तो उसे अपनी बच्चपन की एक याद आती है इसके इस मेमरी में एक डॉल के साथ वो खेल रही है और ये डॉल मीना की ही है वो सबने में डर कर उच जाती है वो भागते बागते चाओ के ऑफिस में पहुचती है अपनी मदर को कॉल करती है उसकी बच्चपन की डॉल कैसी थी या अपनी मदर से वो confirm करवाती है यह बहुत ही डर चुकी है क्योंकि उसकी बच्पन की डॉल जिन्दा होकर वापस आ चुकी है अचानक से वहाँ मीना भी आती है मीना उसे कहती है क्या अब तु मुझे पैचान रही हो हैमी कहती है कि मैं तुम से डरती हो मेरे पास मताना और वहाँ से भागती है मीना को बहुत ही हर्टफूल महसूस होता है हमी अब यहाँ से भाग रही है अपनी कार की चावी निकालती है पर आगे चल कर ही चावी नीचे गिर जाती है अचानक से तेसं उसे पकड़ लेता है वह कहता है कि तुम ही वो किलर हो जो सब लोग को मार रही हो क्योंकि सब लोग मर जुके है सिर्फ हमी बची हुई है हमी कहती है कि मैं तुमें सब को समझा सकती है उसे कहती भी है कि उसके बचपन की डॉल सब लोग को मार रही है पर यह वो बिलीव नहीं कर पाता तेसं कहता है कि मैं एक पुलिस ओफिसर हो यहाँ काम करने वाला आदमी मर गया था तो उसकी इन्वेस्टिकेशन करने के लिए मिहाँ अंडर कवर आया था उपर से आर्टिस्ट इम आ जाती है तेसं मुझस से गता है कि मैंने कल्पिट को ढून लिया है यही यह सब कर रही है इम पुछती है यह तुमें क्यों लगता है कि इसने ही किया है एक्च्वल में एक स्रांग के पास एक फोटो है जिसमें दिख रहा है कि हैमी स्टूरंट को मार रही है हमने देखा था कि फोटोग्राफर ने स्टूरंट के टॉयलेट में फोटो ली थी यह वही फोटो है इस फोटो में साब साब दिख रहा था कि हैमी स्टूरंट को मार रही है आर्टिस्ट इम टेसंग को फिर से इस फोटो को देखने के लिए कहती है अचानक से इस फोटो में से हेमी गायव हो जाती है इम फिर रहे थी है कि तुमने जो थेरिस बनानी थी वो बना ली अब मेरी सुरो एक लड़का था जो एक लड़की से बहुत प्यार करता था उस लड़की को किसी ने मार डाला पर गायव वालों ने पूरा शक इस लड़के पर डाल दिया मूवी के फस में हमें जो स्टोरी सुनाए गई थी ये वही स्टोरी है इस लड़के की डॉल उसे प्यार करती थी उसने ठान लिया था कि सब लोगों से वो बदला लेगी उसने इस विलेज के सब लोगों को मार डाला था जिन लोगों ने उस लड़के को मारा था उन्हें लोगों की नेक्स जनरेशन ये पास लोग थे जो अब म्यूजेम में आये थे इन में से तीन लोग मर चुके सिर्फ हैमी और तेसंग बचा हुआ है ये डॉल अभी भी इन सब लोगों को मार कर बदला लेना चाहती है हम एक फ्लेश बैक देते हैं जिसमें हमें इम और उसका हस्बंड लिखता है जो बेस्मेंट में बंदा हुआ आदमी है वो इम का ही हस्बंड है जब इम और उसका हस्बं यंग था तब उन्होंने इस डॉल को देखा था और इस डॉल को अपने घर पर वो लेकर आये थे पर इसी डॉल की सोल अब इम में खुश चुकी है और वो सब लोगों से बदला ले रही है इम कहती है कि तुम दोनों तडब तडब के मरोगे और वहाँ से निकल जाती है तैसक इम के पास जाने के कोशिश करता है पर इनकी गंतन पूरी पीछे गुमती है यह बहुती डर जाते है अब इन दोनों को जल्दी से यहाँ से बाहर निकलना है वो हेमी से बुचता है कि तुमारी कार कीस कहा है उसे लोकेशन बताती है तुनने के लिए निकल पड़ता है हेमा अपना प्रोटेशन कर सके उसके लिए उसे एक गं दे देता है हेमा जब अकेली थी तब उसके पास मीना आती है मीना उसे यह थी है कि इमने मुझे कहा है कि अगर मैं उसके हेल्प करूंगी तो तुम्हें वो जाने देगी मीना ही थी जो सब लोग को मार रही थी हेमा डर कर मीना पर गं चलाती है मीना अंदर से हर्ट हो जाती है पर अपना काम कंपलिट करने के लिए वो हाँ से निकल पड़ती है मीना तेसं के पास जाकर उसे लटका देती है हेमी हत्कड़ी से बंदी हुई थी पर तेसं को हेल्प करने के लिए यह हत्कड़ी वो तोड़ देती है अचानक से उसे फोटोग्राफर की बात यादाती है अगर डॉल को मारना होगा तब उसे गर्दन तोड़ देनी है मीना की डॉल उसने इम के रूम में देखी थी तो डॉल ढूनने के लिए वो वहाँ पोच्छती है इस डॉल को तोड़ने ही वाली थी पर वहाँ मीना पोच्छा दिया और इस डॉल को गाइप कर देती है मीना कहती है कि तुमने तब मुझे छोड़ क्यों दिया था तुम मझे हट क्यों कर रही हो मीना की आखे अप लाल हो चुकी है वो बहुत ही गुस्से में है जल्दी से हेमी वहाँ से भाग जाती है इसके नेकसिन में चाओ को बेसने में आते हुए दिखते है इम के हजबन को यहाँ बांदा हुआ है इसे ओ बात ही करता है चाओ कहता है कि तुमें हमारे लिए एक डॉल बनवा नहीं पड़ेगी ये डॉल सिर्फ इम का हजबन बना सकता है क्योंकि उसे ये करना आता है ये डॉल जो बनवाना चाते है ये उस लड़के की है जिसे मार दिया गया था अगर लड़के की डॉल बन जाए तो उसमें सोल आ सकती है ये लड़का और उसकी फ्रेमी का हमेशा एक साथ रह सकते है चाव आर्टिस्ट इम का प्रदर है उस डॉल ने आर्टिस्ट को पजेस कर लिया है डॉल ने कहा है कि उसका प्यार जो लड़का है उसके अगर तुम डॉल बनाओगे तो आर्टिस्ट को जाने देखी इसलिए ये सब चाव कर रहा है आर्टिस के हस्बन को पता है यह डॉल जो है वो एक evil डॉल है वो इस डॉल को help नहीं कह सकता इसके लिए हो मना करता है आर्टिस का हस्बन यह डॉल create करें इसलिए चाव और आर्टिस दोनों मिलकर इसे torture करते थे यह chain से बंदा हुआ है पर इन chain को तोर देता है चाव को ही बान कर वहाँ से उपर आता है इसके बाद नेक्सिन में हम देखते है कि मिना अब तेसंग और हीमा इन दोनों को मार डालने वाली थी तेसंग हेमी को protect करते हुए खुद मर जाता है मिना हेमी के पास आती है और उसे हो मारने वाली थी तब हेमी के हाथ पर सकार उसे दीख जाता है उसे बच्चपन की एक याद आती है हेमी छोटी थी और अपने डॉल से यानि कि मिना के साथ वो खेल रही थी यह खेलते-खेलते रस्ते पर आके रस्ते पर इन दोनों से एक गाड़ी ठकराने वाली थी पर हेमी ने मीना को प्रोटीक किया था अब मीना को रेलाइज होता है कि हेमी बच्चपन में उसे बहुत प्यार करती थी इसलिए अब उसे वो छोट देती है यहाँ पर आर्टिस्ट इम पोच्चती है आर्टिस्ट ने मीना को कहा था कि हमी को मार डाले पर मीना अब ये नहीं करने वाली आर्टिस्ट इस पर बहुत ही गुस्सा होती है मीना की डॉल को तोड़ देती है मीना इसी वज़े से मर जाती है आर्टिस्ट हमी को मारने के लिए उसका गला दबाती है तबी उस पर गोली चल जाती है यह आर्टिस्ट के हजबन नहीं गोली चलाई थी, आर्टिस्ट के अंदर डॉल की सोल है, गोली चलाने की वज़े से ये दोनों हर्ट होती है, चाव बेस्मेंट से बाहर निकलता है, आर्टिस्ट का हजबन आर्टिस्ट को नहीं मार सके, इसलिए इन दोन में फाइट होती है आर्टिस्ट जखमी है पर फिर भी हो हेमी के पास ही जा रही है हेमी को मारना चाती है हेमी एक चाको लेकर आर्टिस्ट को मार डालती है आर्टिस्ट के हस्बन ने भी चाको मार डाला है आर्टिस्ट अभी भी थोड़ी सी जिन्दा है उसका हस्बन उसके पास आता है आर्टिस कहती है कि अब मैं मर रही हूँ तब उस डॉल ने मुझे जाने दिया है जब डॉल उसके शरीर में थी तब उसे बहुत ही तकलीव दे रही थी आर्टिस अपने हस्बन को उसे मारने के लिए थेंक्यू कहती है उसने उसे मुक्त कर दिया है जो भी सब लोग मरे है तो आर्टिस का हस्बन और हीमा इन सब की बॉडी जला देते है यही हमारी मुवी खतम हो जाती है तो इस मुवी में एक इविल डॉल एक लड़की से प्यार कर दी थी इसे वज़े से उस लड़की की प्रेमिकाओ को भी उसने मार डाला लोगों ने उस लड़के को मारा तो इन सब लोगों से बदला लेने के बाद भी उसके जनरेशन को मार दिया रहे थी जब आर्टिस और उसका हस्बन इस डॉल को अपने घर लेकर गए तो आर्टिस को इस डॉल ने पोजेस कर लिया उस लड़के को मारने वालों की न्यू जनरेशन अभी भी जिन्दा थी इसलिए आर्टिस और चाव ने इन सब को म्यूजेम में बुलाया और एकेक कर कर मारने वाले थे हेमी ने बच्वन में अपनी डॉल को अबेंडन कर दिया था उस डॉल को इन्होंने अलाइव किया और सबसे बदला लेने के लिए यूज कर रहे थे उन्होंने डॉल को कहा था अगर वो उसे हेल्प करेगे तो हेमी को जाने देंगे वो ऐसा कभी भी करने नहीं वाले थे आर्टिस चाओ के सिस्टर थी और डॉल ने आर्टिस को पोजेस कर लिया था डॉल ने चाओ को कहा था कि अगर वो उसे हेल्प करेगा तो वो आर्टिस को जाने देगी इसलिए सब वो कर रहे थे आर्टिस्ट का हाजबन इन सब के लिए मना कर रहा था इसलिए उसे बेस्में में बन कर दिया गया था लास्ट में हम देखते हैं कि आर्टिस्ट का हाजबन आर्टिस्ट को मार कर उसे मुक्त कर देता है हिमा की डॉल मीना उसे प्रोटेक्ट करते हुए ही मर गई लास्ट में और सब लोग की बॉड़ी जलाते है यानि कि किसी भी सोल किसी और चीज में ना गुश जाए इसी तरह से इस मूवी के एंडिंग हो जाती है यही हम आज का वीडियो खतम करते है अगर आप को वीडियो अचा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देजेगा बहुत सारी मूवी लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दिजे और बेल अडि झाल